हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको ये सुंदर सा डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप बच्चों के sweater, gents sweater, ladies cardigan, jacket, girls top, frock, kurti, cap किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हो। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। ये डिज़ाइन बनाने में बहुत आसान है, इसे न्यू बिगनर्स भी आसानी से बना सकती हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 12 के मल्टीपल फंदे लेकर प्लस चार फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 12 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 12 फंदे गिन लीजिए, फिर से 12, फिर से 12, इस तरह से आप बार बार ट्वेल्व ट्वेल्व यानी बारह बारह फंदे गिनते जाइए। लास्ट में आपके चार फंदे होने चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और 10 सिलाइयों में हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं 28 फंदे, 12 के मल्टीपल करके और उसमें चार फंदे एक्स्ट्रा। यहाँ पर फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से मैंने उल्टी बनाई है। आप अपने प्रोजेक्ट लिए कोई भी बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर के बाद आपको फंदे बढ़ाने हो तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ाकर सीधी साइड से इस डिजाइन को शुरू kijiya. तो बॉर्डर के बाद जैसे पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई, सेम पहली सिलाई मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ, तो ध्यान दीजिए कि पहली सिलाई कैसी बनेगी। पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसे आप उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। तो देखिए एक, दो और ये तीन, तो पहला फंदा हमारा एज स्टिच हो गया। उसके बाद हम दो फंदे उल्टे बनाएंगे। अब हम धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे, देखिए एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए एक और ये दो, इन दो फंदे के हम आगे से सिलाई डालेंगे, किसी फंदे के अंदर सिलाई नहीं डालनी है। दो फंदे के आगे से ऐसे डालेंगे और यहाँ पर हम एक फंदा ऐसे एक्स्ट्रा बुन लेंगे। ये जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया इसको वापस से हम इस सिलाई के ऊपर डाल देंगे। अब हम धागे को अपनी तरफ लेकर आएंगे। ये जो एक्स्ट्रा बनाया ये वाला और एक ये वाला, यहाँ पर हम दो फंदे का एक फंदा इस तरह से उल्टा करके बुन देंगे। अब ये वाला जो फंदा है इसको भी हम उल्टा ही बना देंगे। अब धागा पीछे करेंगे और चार फंदे हम सीधे बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये देखिए चार। तो ये यहाँ पर ध्यान दीजिए, पहला फंदा एज स्टिच, इसे छोड़कर दो उल्टे, ये चार सीधे, दो फंदे पर डिजाइन बनाया, फिर चार सीधे। तो ये हमारे बारह फंदे हो गए हैं। यही बारह फंदे का डिजाइन आपको बार बार रिपीट करती जाना। तो एक बार फिर से ध्यान से देखिए, हम इसी डिजाइन को बना रहे हैं। दो फंदे उल्टे, एक और ये दो, धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब एक और ये दो, इन दो फंदे के हम आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे। एक फंदा हम यहाँ पर इस तरह से एक्स्ट्रा बना लेंगे और ये जो एक्स्ट्रा फंदा बनाया इसको हम वापस इस सिलाई पर डाल देंगे। धागे को अपनी तरफ ले आएंगे। एक तो ये जो एक्स्ट्रा बनाया ये वाला और दो में से एक ये, इन दो का एक फंदा हम यहाँ पर उल्टा बना देंगे। फिर ये फंदा जो बच गया इसे भी हम उल्टा ही बुनेंगे। फिर धागा पीछे और चार फंदे सीधे, एक, दो और ये देखिए तीन, चार। तो हमने फिर से ये बारह फंदे का डिजाइन बनाया। अब इसी डिजाइन को आप बार बार रिपीट करते जाइए। लास्ट में आपके फिर तीन फंदे बचेंगे, इनको आप उल्टा बना दीजिए। तो पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। जितने भी फंदे हों ऐसे बारह बारह फंदे का डिजाइन बनाते जाइए और लास्ट के तीन फंदे उल्टे। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। इस डिजाइन में उल्टी साइड की सभी सिलाइयाँ बिल्कुल उल्टी बुनी जाएंगी। तो आप धागे को अपनी तरफ kijiya और इस तरह से उल्टा बुनते हुए इसकी दूसरी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। तीसरी सिलाई को देखिए, पहला फंदा एज स्टिच है, यहाँ से अब हम डिजाइन को शुरू करेंगे। एज स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। अब देखिए ये सीधा और ये डिजाइन वाला, इन दो फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम इस तरह से एक्स्ट्रा बना लेंगे और इसको हम सिलाई के ऊपर लाएंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, ये एक्स्ट्रा फंदा और ये जो दो हैं इसमें से एक ले लेंगे और दो का एक फंदा उल्टा बना देंगे। इस फंदे को भी हम उल्टा ही बुन लेंगे। फिर धागा पीछे करेंगे, देखिए एक फंदा ये और एक इधर से, इन दो फंदे के आगे से सिलाई डालेंगे एक फंदा हम यहाँ एक्स्ट्रा बनाएँगे, इसको सिलाई के ऊपर ले आएँगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, इन दो फंदे का एक फंदा ऐसे बना देंगे, फिर इस फंदे को भी उल्टा बुन देंगे। धागे को पीछे ले जाएँगे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। एडजस्ट स्टिच के बाद ये हमने बारह फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करेंगे। फिर से देखिए, दो फंदे ये उल्टे, धागा पीछे करेंगे, अब तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। देखिए एक इधर से सीधा और एक ये आगे से सिलाई डाल लेंगे, दो फंदे के आगे से सिलाई डालकर एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे और इसको हम सिलाई के ऊपर डाल देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे। अब ये जो एक्स्ट्रा बनाया और एक फंदा ये लेके दो फंदे का एक फंदा हम उल्टा बुन देंगे, इस फंदे को भी उल्टा ही बुनेंगे। फिर से धागा पीछे लेकर जाएँगे, एक और एक इधर से सीधा, आगे से सिलाई डाल लेंगे, इन दो फंदे के आगे से सिलाई डालकर एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएँगे, इसको सिलाई के ऊपर लाएँगे, धागा अपनी तरफ कर देंगे, दो का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। अब इस फंदे को भी उल्टा ही बुनेंगे। फिर धागा पीछे और तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। ऐसे ही आप बारह बारह फंदे का डिजाइन बनाते जाइए और लास्ट में आपके तीन फंदे हैं, इनको उल्टा बुन लीजिए। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है, इसे आप धागा अपनी तरफ करके उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई और अब आ गई हम इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई को देखिए कैसे पूरा करेंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, उसके बाद हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे और यहाँ दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक और ये दो। अब देखिए ये सीधा और एक ये वाला, इन दो फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डाल लेंगे, एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएँगे और इसको सिलाई के ऊपर ले आएँगे। धागा अपनी तरफ करेंगे और अब यहाँ दो फंदे का एक उल्टा बुन देंगे, इस फंदे को भी उल्टा ही बना देंगे। अब हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ बीच में हम दो फंदे सीधे बुनेंगे, एक और ये दो। अब एक फंदा ये, एक इधर से सीधा, इन दो के आगे से सिलाई डालेंगे, एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएँगे और सिलाई के ऊपर ले आएँगे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, दो का एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, फिर इस फंदे को भी उल्टा बना लेंगे। धागा पीछे करेंगे और यहाँ दो फंदे सीधे, एक और ये दो। एज स्टिच के बाद ये हमारा बारह फंदे का डिजाइन बन गया। इसी को आप बार बार रिपीट कीजिएगा। फिर से रिपीट कर रहे हैं डिजाइन को, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे और दो फंदे सीधे, एक और ये दो। धागा पीछे ही रहे, एक सीधा और एक ये वाला। इन दो फंदे के आगे से सिलाई डालकर एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएँगे और इसे सिलाई के ऊपर लाएँगे। धागा अपनी तरफ करके फिर दो फंदे का एक फंदा उल्टा बना देंगे और इस फंदे को भी हम उल्टा ही बुन लेंगे। धागा पीछे, अब दो फंदे यहाँ सीधे बनाएँगे बीच में, एक और ये दो। अब एक ये वाला और एक इधर से सीधा, इन दो के आगे से सिलाई डालकर एक एक्स्ट्रा फंदा बनाएँगे और इसे हम सिलाई के ऊपर ले आएँगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, इन दो का एक फंदा हम उल्टा बुनेंगे, फिर इस फंदे को भी उल्टा ही बुन देंगे। यहाँ पर हमारे ना फंदे बढ़ते हैं ना घटते हैं, साथ के साथ इक्वल होते चले जाते हैं। धागा पीछे, अब दो फंदे ये सीधे। बार बार इसी डिजाइन को रिपीट कीजिए, लास्ट के तीन फंदे आपके उल्टे आ जाएँगे। तो यहाँ पर हमारी पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई उल्टी साइड पर, धागा अपनी तरफ कर लीजिए और उल्टा बुनते हुए छठी सिलाई को कंप्लीट कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर, सातवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, उसके बाद हमारा डिजाइन शुरू हो जाता है। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा ये सीधा। अब ये सीधा और एक ये, इन दो के आगे से सिलाई डालेंगे, एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएँगे और सिलाई के ऊपर ले आएँगे। धागा अपनी तरफ करके हम यहाँ दो फंदे का एक फंदा बना देंगे, फिर एक फंदा और उल्टा, धागा पीछे और बीच में हम चार फंदे यहाँ सीधे बनाएँगे। देखिए एक, दो, तीन और ये चार फंदे सीधे आ गए। अब एक ये और एक ये सीधा, दो के आगे से सिलाई डालकर एक्स्ट्रा फंदा बनाएँगे और इसको सिलाई के ऊपर ले आएँगे। धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ दो का एक फंदा उल्टा, फिर इस फंदे को भी हम उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे, एक फंदा ये सीधा। अब इसी डिजाइन को दोबारा रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक सीधा, ये एक सीधा और एक ये, इन दो के आगे से सिलाई डाल लेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाकर सिलाई के ऊपर डाल देंगे, धागे को अपनी तरफ कर लेंगे, दो का एक फंदा उल्टा, फिर ये वाला फंदा भी हम उल्टा ही बुन देंगे। धागा पीछे और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए ये वाला और ये सीधा, आगे से सिलाई डाल लेंगे और एक फंदा एक्स्ट्रा बनाकर सिलाई के ऊपर डाल देंगे, धागा अपनी तरफ कर लेंगे और दो फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे, फिर इस फंदे को भी हम उल्टा बुन लेंगे। धागा पीछे, एक फंदा सीधा। इसी डिजाइन को बार बार रिपीट कीजिए, लास्ट के तीन फंदे उल्टे। आपको ये फंदा स्लिप करना हो तो सीधा बुन सकते हो। अब आज ये इसकी आठवीं सिलाई और उल्टी साइड पर, इसे आप धागा अपनी तरफ करके उल्टा उल्टा बुन लीजिए। तो ये देखिए आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हुई, नौवीं सिलाई और सीधी साइड पर। नौवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए, अब यहाँ पर हमारा डिजाइन कंप्लीट हो रहा है। एज स्टिच के बाद हम दो फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे, ये सीधा और एक ये, इन दो के आगे से सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम एक्स्ट्रा बनाकर सिलाई के ऊपर ले आएंगे। धागा अपनी तरफ कर लेंगे और ये एक्स्ट्रा वाला और एक ये, इन दो का हम एक फंदा उल्टा बना देंगे, फिर इस फंदे को भी उल्टा ही बनाएंगे। धागा पीछे और बीच में छह फंदे सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब देखिए ये वाला और ये सीधा, आगे से सिलाई डाल लेंगे और एक एक्स्ट्रा फंदा बना लेंगे, इसको सिलाई के ऊपर डाल देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ दो का एक फंदा उल्टा, इस फंदे को भी हम उल्टा ही बुन लेंगे। तो ये देखिए यहाँ से यहाँ तक जो डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट kijiya. धागा हमारा अपनी तरफ ही रहेगा और ये दो फंदे हमारे अब उल्टे, क्योंकि नेक्स्ट डिजाइन की शुरुआत हो गई है। अब धागा पीछे करके ये सीधा और एक ये वाला, दो के आगे से सिलाई डाल लेंगे, एक्स्ट्रा फंदा बनाएंगे और सिलाई के ऊपर डाल देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करके दो का एक, फिर एक फंदा हम ये उल्टा, धागा पीछे करके छह फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब देखिए ये वाला और ये सीधा फंदा, इन दोनों के आगे से सिलाई डाल लेंगे, एक्स्ट्रा फंदा बनाकर सिलाई के ऊपर डाल देंगे, धागे को अपनी तरफ घुमा लेंगे, दो का एक फंदा बुन देंगे, फिर ये एक फंदा उल्टा। अब लास्ट के तीन फंदे हम उल्टे बुन लेंगे। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की नौ सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई को आप बिल्कुल उल्टा उल्टा बना दीजिए। तो ये देखिए मैंने इसकी दसवीं सिलाई को उल्टा उल्टा बुन लिया है। दस सिलाइयों में हमारा ये डिजाइन ओवर हो जाता है। अब इन्हीं दस दस सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है। तो चलिए एक बार मैं इसकी नेक्स्ट बार की आपको स्टार्टिंग बता देती हूँ ताकि डिजाइन को रिपीट करने में आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, यहाँ से नेक्स्ट बार के डिजाइन की पहली सिलाई फिर से शुरू हो रही है। एज स्टिच के बाद दो फंदे उल्टे हो गए, धागा पीछे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब इन दो फंदे के आगे से ऐसे सिलाई डाल लेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाकर सिलाई के ऊपर डाल देंगे। यहाँ से देख लीजिए बिल्कुल पहली सिलाई हमारी बन चुकी है। धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे का एक फंदा उल्टा बना देंगे, फिर इस फंदे को भी उल्टा बुनेंगे। धागा पीछे, चार फंदे अब हमारे ये सीधे। फिर से इसी डिजाइन को रिपीट कीजिए, धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे और चार फंदे सीधे, एक दो तीन और ये चार, एक और ये दो, दो फंदे के आगे से सिलाई डालिए, एक एक्स्ट्रा फंदा बनाकर सिलाई के ऊपर डाल दीजिए। धागा अपनी तरफ करके दो फंदे का एक फंदा उल्टा बनाइए, फिर एक फंदा। अब धागा पीछे करेंगे और चार फंदे सीधे, एक दो तीन और ये चार। लास्ट में आपके तीन फंदे होंगे। ऐसे डिजाइन को जब बार बार बनाते जाओगे तो इनको आप उल्टा बना दीजिए। तो देखिए नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है, उल्टी साइड की सभी सिलाइयाँ उल्टी बुनी जाएंगी। तो जब आप बार बार इन्हीं दस दस सिलाइयों को बनाओगे तो ये देखिए आपका इस तरह से बहुत ही प्यारा सा ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए, ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.